सो दोस्तों, क्या आपको भी आपके instagram में कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ रही है could not refresh feed? जब भी आप अपने instagram को ओपन करते हैं, यहाँ पर सिर्फ आपको दिखाता है could not refresh feed. आप यहाँ पर रिफ्रेश करने का ट्राई करते हैं, स्क्रॉल करने का ट्राई करते हैं, तो भी आपको ये एरर बार बार शो करता है। अगर आपको ये बार बार एरर शो कर रहा है तो इसको कैसे सॉल्व करना है आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहला क्या काम करना है आपको, मैं यहाँ पर पाँच से छह सोल्यूशन बताऊंगा, अप्लाई करेंगे प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहला काम करना है, आपके मोबाइल में आपको देखने को मिलेगा एयरप्लेन मोड। आपको एयरप्लेन मोड को ऑन करना है, आपके नेटवर्क्स देख सकते हैं ऊपर से चले जाएंगे, फिर इसको बंद कर देना है। नेटवर्क रिफ्रेश होकर आ जाएंगे, इंटरनेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी तो सॉल्व हो जाएगी। अगर आपने मोबाइल डाटा यूज़ कर रहे थे तो किसी के हॉटस्पॉट या वाईफाई से कनेक्ट हो जाए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये काम आपको कर लेना है। Then उसके बाद आपको क्या करना है, अपने instagram को ओपन करना है। instagram को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करना है, then three lines पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ और यहाँ से अपने अकाउंट को लॉग आउट कर लेना है। देख सकते हैं लॉग आउट, लॉग आउट पर क्लिक करके यहाँ से अपने अकाउंट को लॉग आउट करिए। Then फिर से आप जो है अपने अकाउंट को लॉग इन कर लीजिए, प्रॉब्लम आपकी हंड्रेड एंड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको instagram ओपन करने के बाद थ्री, अ, प्रोफाइल पर क्लिक करना है, थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है, सेटिंग एंड प्राइवेसी पर आना है और यहाँ पर आपको सर्च करना होगा, अ, डाटा यूजेज, डाटा सेवर लिखना है यहाँ पर। यहाँ पर डाटा यूजेज एंड मीडिया इस पर क्लिक कर लीजिए। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा डाटा सेवर का, ये आपको ऑन होगा तो इसको ऑफ कर लीजिए। यह काम आपको कर लेना है, then back आ जाना है। ये काम करने के बाद डायरेक्टली आपको सेटिंग में आना है। मोबाइल की सेटिंग में आने के बाद आपको स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ, यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा एडिशनल सेटिंग का। एडिशनल सेटिंग पर आइए, डेट एंड टाइम देखने को मिलेगा, डेट एंड टाइम पर आ जाइए। यहाँ पर सेट टाइम ऑटोमेटिकली आपको देखने को मिल जाएगा। अगर ये आपका बंद है तो अपना डेट एंड टाइम सही कर लीजिएगा और यहाँ से या फिर सेट टाइम ऑटोमेटिकली को ऑन कर लीजिएगा। जैसे आप इसको ऑन करेंगे, डेट एंड टाइम अगर आपका गलत होगा तो वो ऑटोमेटिक सही हो जाएगा। ये काम आपको कर लेना होगा। Then उसके बाद आपको प्ले स्टोर पर आना है, यहाँ पर आपको instagram को सर्च करके instagram को अपडेट पर लगा लेना है। देख सकते हैं मैंने instagram को अपडेट पर लगा लिया है। जैसे ही मेरा instagram अपडेट हो जाएगा तो आप देखेंगे जो मेरी प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो जाएगी। क्योंकि कई बार होता क्या है, अ, instagram का अपडेट आने से जो पुराना वर्जन होता है उसके अंदर कुछ बग्स आ जाते हैं, तो इसलिए न्यू वर्जन, अ, लाया जाता है। तो आप जो है मेक श्योर अपना instagram को अपडेट कर लें ताकि कोई टेक्निकल इशू हो तो वो सॉल्व हो जाए। तो ये काम आप कर सकते हैं। और अगर आपने instagram को अपडेट भी कर लिया है तो भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है तो क्या करना है, instagram पर आना है, यहाँ पर instagram है, लॉन्ग प्रेस करिए। लॉन्ग प्रेस करने के बाद ऐप इन्फो देखने को मिल रहा है, साइड में अनइंस्टॉल, अनइंस्टॉल पर क्लिक करिए। अपने instagram को अनइंस्टॉल कर लीजिए। अनइंस्टॉल करके फिर से प्ले स्टोर में जाकर आप इसको इंस्टॉल करिए और अपने अकाउंट को लॉगिन करके चेक करेंगे, प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। कुड नॉट रिफ्रेश फीड का जो एरर आपको आ रहा था वो नहीं देखने को मिलेगा।